नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे SP tube यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बताने वाले हैं कि मान लीजिए अगर आप चाहते हैं कि आप अपने घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन के माध्यम से आप अपने बैंक में एनपीसीआई या डीबीटी को लिंक करना चाहते हैं तो कैसे लिंक करेंगे। अगर मान लीजिए आपका इंडियन बैंक है और आप अपने इंडियन बैंक में एनपीसीआई को लिंक करना चाहते हैं तो कैसे लिंक करेंगे, या स्टेटस चेक करना चाहते हैं कि आपका लिंक है या नहीं है तो कैसे करेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं। तो दोस्तों एनपीसीआई या डीबीटी को लिंक करने के लिए क्या प्रोसेस है, उसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, सारा कुछ प्रोसेस मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल फोन के माध्यम से आप कैसे अपना एनपीसीआई या डीबीटी को लिंक कर सकते हैं बिना बैंक गए हुए ही। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन में या लैपटॉप में किसी भी एक ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है एनपीसीआई और आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे एनपीसीआई क्लिक करने के बाद सर्च पे क्लिक करना है और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एनपीसीआई का आपको एक लिंक मिल चुका है यहाँ पे, तो इसी वाले लिंक पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एनपीसीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप ओपन हो चुके हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि नीचे की तरफ आना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपको ऑप्शन मिल गया है कंज्यूमर का, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऑप्शन एक मिल चुका है आपको, भारत आधार सीडिंग इनेबलर का ऑप्शन मिल चुका है। दोस्तों यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको क्या करना है कि सबसे पहले दोस्तों आपको चेक करना है कि आपका कौन सा बैंक आपका एनपीसीआई से लिंक है। यहाँ पे आपको इस एरो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे एक आपको एरो का निशान दिया है, इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दोस्तों आपको ऑप्शन मिल जाएगा बहुत सारे। तो दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा गेट आधार मैप्ड स्टेटस का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा गेट आधार मैप्ड स्टेटस का आ चुका है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको आपको स्टेटस चेक करना है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको आधार नंबर यहाँ पे आपको डालना है और कैप्चा कोड डालना है और यहाँ पे चेक स्टेटस पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड में जो भी फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड रहेगा उसमें एक आपको ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को डाल के आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ओटीपी हमारा आ चुका है, मैंने ओटीपी भर दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे क्लिक कर दूंगा।
दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका आधार कार्ड का लास्ट फोर डिजिट शो कर दिया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैपिंग स्टेटस आपको बताया जा रहा है, यहाँ पे आपका इनेबल है, इनेबल फॉर डीबीटी यहाँ पे आपका शो कर रहा है, मतलब आपका डीबीटी लिंक है, ठीक है। और यहाँ पे आपका लिंक का स्टेटस बताया जा रहा है, किस डेट में आपका लास्ट अपडेट हुआ है, यहाँ पे आपको डेट भी बताया जा रहा है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कौन से बैंक में आपका यहाँ पे स्टेटस लिंक है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा पंजाब नेशनल बैंक में हमारा यहाँ पे एनपीसीआई लिंक है, ठीक है। तो दोस्तों आपको पंजाब नेशनल से आपको ट्रांसफ़र करना है इंडियन बैंक में, तो आपको क्या करना है, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको यहाँ पे एरो वाले ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक कर लेना है, इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिक्वेस्ट फॉर आधार सीडिंग का, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है, यहाँ पे आपका आधार नंबर पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आप अपना आधार नंबर डालेंगे। और दोस्तों आपको अपना सीडिंग करना है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको रिक्वेस्ट सीडिंग में क्लिक करना है, तो आपको यहाँ पे सीडिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे आपका देख सकते हैं कि यहाँ पे सेलेक्ट your bank का नाम बोला जा रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे आप अपना बैंक सेलेक्ट करेंगे, जो भी बैंक में आपको सीडिंग करना है उस बैंक को यहाँ पे आप सर्च करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इंडियन में करना है, तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैं इंडियन सर्च किया तो यहाँ पे हमारा इंडियन बैंक आ चुका है, तो मैं इंडियन बैंक पे क्लिक करूंगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको अपना फ्रेश सीडिंग करना है या ट्रांसफर करना है, यहाँ पे आपको ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों अगर आप पहली बार सीडिंग कर रहे हैं तो यहाँ पे फ्रेश सीडिंग पे क्लिक करेंगे। और दोस्तों अगर आप एक बैंक से दूसरे बैंक में आप एनपीसीआई को ट्रांसफर करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। और आपका अगर एक ही बैंक में दो अकाउंट है या एक आपका करंट है एक सेविंग है, तो आप करंट से सेविंग में या सेविंग से करंट में जाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप तीसरे वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। तो दोस्तों हमारा पंजाब में है एनपीसीआई लिंक, मैं इंडियन बैंक में करना चाहता हूं तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे दूसरे वाले ऑप्शन पे मैं यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा, ठीक है, इस वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लूंगा, ठीक है, दूसरे पे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर ले रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे हमको क्या करना है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे आपका इंडियन बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे आपको भर देना है और यहाँ पे आपको कंफर्म अकाउंट नंबर भरना है, ठीक है। आपको जिस Bank Account में एनपीसीआई करना है उसी बैंक का यहाँ पे अकाउंट नंबर डालेंगे, यानी यहाँ पे इंडियन बैंक का अकाउंट नंबर मैं यहाँ पे डाल दूंगा, ठीक है। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको चेक लगा देना है, इस वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको चेक लगाना है, फिर आपको ऊपर की तरफ आना है, ठीक है। फिर यहाँ पे आपको इसमें चेक लगा देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको चेक लगाने के बाद यहाँ पे ऊपर की तरफ आना है और यहाँ पे दोस्तों आपको क्या करना है कि यहाँ पे इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में भर देना है, ठीक है। यहाँ पे भरेंगे और यहाँ पे आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका Bank Account NPCI रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर लेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपका पंजाब नेशनल बैंक से ट्रांसफ़र होके आपका एनपीसीआई इंडियन बैंक में चला जाएगा। 24 से 48 घंटे में आपका रिक्वेस्ट प्रोसेस सक्सेस हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने एनपीसीआई को कर सकते हैं या आप अपने डीबीटी को लिंक कर सकते हैं या ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं एक बैंक से दूसरे बैंक में। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप अपने डीबीटी या एनपीसीआई को लिंक कर सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों हमें दीजिए इजाजत, मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।